यह देखिए बिल्कुर फ्रेश पग मार्क है जो की काफी बड़ा लग रहा है मेल टाइगर का हमें हाँ मिला एक हीरन का सींग जगे बहुत ही खतरनाक सी लग रही है हम आप एक और नए ब्लॉग में आपका स्वागत है कैसे वह आप लोग सब बढ़िया होंगे और मैं आपका दोस अभी शेक कुमार और आप देख रहे हैं अभी ब्लॉग जोन आज हम इस ब्लॉग की शुरुबात कर रहे हैं हर बार की तरह रामनगर के जिम कॉर्बेट नेशनल पा दोस्तों यहाँ पर दिख रहे हैं काफी सारे टाइगर के पग मार्क आपको दिखाते हैं यह काफी घना जंगल है यह रिवर साइड एरिया है यह बहुत ही घना जंगल है और हम यह रिवर साइड एरिया है और अभी अभी हमें दिखाई दिया टाइगर का पग मार्क जो की बिलकुँ फ्रेश है हम आपको दिखाते हैं यह देखिए यह बिलकु फ्रेश पग मार्क है और काफी बड़ा पंज़ा सा काफी बड़ा सा पंज़ा है मैं इसे मार्क करता हू यह देखिए दोस्तों यह काफी घना जंगल है हम वैसे पूरी सेफ्टी के साथ है आस पास काफी अन्नाटा सा हो रहा है हम सोच रहे हैं हाँ से निकलने में फायदा है यह देखिए बिल्कुर फ्रेश पग मार्क है जो की काफी बड़ा लग रहा है मेल टाइगर का इस समय घने जंगल में और जैसा कि पग मार्क के निशान दिख रहे हैं वो टाइगर आगे की साइड गया है इधर ही रिवर साइड तो हम भी आगे चलते हैं और आगे की साइड आपको दिखाएंगे हो सकता है हमें नसीब में भी हो तो ऐसे इस ब्लॉग में बन रहे हैं ब्लॉग बहुत इंटरस्टिंग होगा थोड़ा डेंजरस भी है टाइगर गया इसी साइड आगे हम और देखने कोशिश करते हैं यह एरिया काफी थोड़ा उपर चड़के देखते हैं इस साइड हमें लग रहा है वो आगे की तरफ निकल गया तो हम भी थोड़ा आगे जाके कोशिश करते हैं क्या पता हमें टाइगर देखने को मिल जाए दोस्तो हमें हमिला एक हिरन का सींग जो की बिलको औरिजनल है पहल तो हमें लगा कि एक डंडी है पर यह एक स्पॉर्टिड डियर का सींग फिलाल हम इसे छूनी रहे क्योंकि एक इल्लीगल इसे ले जाना भी इल्लीगल प्रोसेज है तो इस लफड़े में हम पढ़ना नहीं चारे हम फिलाल इस जगे से निकलते हैं यह जगे बहुत ही खतरनाक सी लग रही है हम आपके लिए गने जंगल में आये हैं तो एक लाइक तो बनता है और आपको दिखाएंगे आगे का यह देखिए यह बहुत ही खतरनाक सा जंगल है एक बाप फिर दिखाते हैं आपको टाइगर के पगमार तो टाइगर इसी साइड गया है